Wall Street में सल्मान खान को जब भी कोई दबंग नाम से बुलाता है तब सल्मान की जो चाती है वो बंगाल के खड़ी जैसी चोड़ी हो जाती है लेकिन एकतक पुर की दिपावली वाली पार्टी में सल्मान खान की सारी दबंगाई धरी की धरी रह गई यानि हिना खान के सामने हिना खान इस अवतार में नजर आई कि सब ने सल्मान खान को छोड़ दिया एक बगल में जो popularity हिना खान को देखने को मिली वो सल्मान खान को वहाँ पर कल देखने को नहीं मिली मतब मीडिया जो है वो सलमान खान को छोड़कर हिना खान के पीछे दोड़ने लगी फैस जो थे वो सलमान खान को छोड़कर हिना खान के पीछे दोड़ने लगे क्योंकि हिना खान जो है वो एक अलगी अवतार में नजर आई थी हिना खान ने जो ड्रेस पहना था उसे देखकर मीडिया वाले पागल हो गए और फैंस भी जो थे वो पागल हो गए क्योंकि हमारे देश में हर बात पर लोग पागल हो जाते हैं पागलपन का दौरा पढ़ने लगता है क्योंकि जरा सी अजीब सी चीज़ दिखती है लोग पागल हो जाते हैं और हिना खान ने ऐसा बताया जा रहा है हाला कि वो तस्वीर मैंने भी देखी है तो हिना खान ने बड़ी होड रेस पहनी थी जिसे देखकर लोग पागल हो गए और सलमान खान को वो वैल्यू मिली ही नहीं अब इसी बात को लेकर सलमान खान के जो फैंस हैं वो हिना खान को ट्रोल करने लगे हिना खान को गालिया देने लगे कि हमारे भाई के सामने हिना खान की क्या उकात है हिना खान मुसलिम धर्म का पालन ही नहीं करती है ऐसे गंदे कपड़े पैरना मुसलिम धर्म में शोभा सब का अपना अपना लॉजिक है अपने अपने लॉजिक के इसाब से धर्म कर्म जाती सब को बाट दिया जाता है अब सल्मान खान के फैंद बोले हैं कि इतने फूहड और गंदे कपड़े पहन कर आएगी तो सनी लियोन भी होती या कोई और भी होती तो लोग उसे ही देखते क्योंकि लोग अच्छे इंसानों को तो देखते नहीं अच्छे इंसान यानि सल्मान खान अच्छे इंसान है उनको लोग नजर अंदाज करें हमारे भाईजान कितना डोनेशन करते हैं कितनी लोगों की सेवा करते हैं लेकिन हमारे भाईजान को कोई ना देख रहा है ना मीडिया वाले नजर आ रहे थे सब हिना खान के पीछे पागल हुए जा रहे थे किसी ने ये क्या दिया कि अपना भाई को इज़्जत मिलने शुरू हो रहेगी देखियार वैसे गालिया तो बहुत बड़ी-बड़ी दिये सर्मान खान के फैंस ने हिना खान को लेकिन यहाँ पर मैं फिल्टर करके चीजों को बता रहाँ क्योंकि यहाँ पर फैमली ओडियेंस है